वेलकम फ्रेंद्स एंड इन इन दिस शॉर्ट वीडियो आइल गिव यू अ ब्रीफ प्रिवियू मैं आपको दिखाऊंगा चोटा सा प्रिवियू मेरे अपकमिंग टेक अपडेट 7 सेशन का तो यह हमारे अलुमनाए का पार्ट है और इसमें हर बार की तरह हम बहुत सारी अमेजिंग टेक्नोलोजी लेकर आएं आपके लिए तो फर्स्ट अपॉल आई विल बी ब्रिंगिंग यू अन अमेजिंग कॉम्बो और वाट्साप प्लस गूगल शीट तो इसको यूज करके आप किसी भी तरह का मैसेज अपनी गूगल शीट से विद इमेज़ विडियो अपने क्लाइन्ट को भीज सकते हैं चाहे वो मार्केटिंग के लिए हो चाहे वो और लज़ाग्रेशन के लिए हो तो इसके ओपर एक छोटा विडियो हम अलग से शेयर करेंगे आपके साथ तो इसको आप आप देखte हैं और यह किसी भी और शीट के साथ भी आप इसको इ मैंने cover किया है कि what are the habits of successful sales people what are the most important things then I'm going to share with you the sales metrics that I'm using for my company मैं वो क्या चीज़े measure करता हूँ अपनी company में which ensure that sales are growing day by day, week by week, month by month and year by year. इन metrics के बिगार अगर आप इन metrics को नहीं use कर रहे हैं तो I can't imagine कि आप अपनी sales को कैसे manage कर रहे हैं तो यह बहुत ही research के बाद बहुत ही time लगाने के बाद हम लोग लोगों ने discover किया है और यह वो metrics हैं जिससे कि आपकी sales वाकिए बहुत effective हो जाएगी तो इसमें बहुत तरह के metrics रहेंगे advanced searchable database रहेंगे weekly metrics रहेंगे उसके बाद में आप देखेंगे quarterly and monthly metrics रहेंगे और yearly metrics तो क्या चीज़ें आपको measure करनी है किस frequency पर measure करना है कैसे sales वालों को manage करना है यह सब मैं आपको सिखांगा that is how to build your own sales playbook तो अगर आपके हाँ पे sales करने का एक specific तरीका नहीं है आपने कोई भी sales playbook नहीं बना रखी तो आप ही सारी sales कर रहे होंगे अगर आप चाहते हैं कि आपके sales persons perform करें आपकी तरह field में तो you must have a playbook and I have spent so much time and energy in building a amazing playbook and that is delivering results to me and we are sales running into several crores तो यह sales book में एक-एक sales की area हम cover करते हैं कि क्या देखना चाहिए customers के अंदर कैसे plan करना चाहिए अपने schedule को कैसे हमें inquiries को handle करना चाहिए तो कोई sales का एक area इसमें ऐसा ही नहीं क्योंकि हमने इस playbook में नहीं cover किया है and I am going to be sharing this entire playbook and with you so that you can use this and modify this customize this for your own company and use it to train your sales people to deliver maximum sales और बहुत जबदर शीज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैं manifestation को use करता हूँ sales के लिए to get more business तो इसके अंदर क्या वो affirmations हैं जो कि आप use कर सकते हैं और एक special guided meditation मैं अपने sales वालों को कराता हूँ तो वो कैसे conduct करनी चीए it's really an amazing experience you must you will have to see it to believe it आपको विश्वास नहीं होगा कि वाकि ऐसी भी चीज हो सकती है तो बहुत ही amazing experience रहेगा यह और मैं आपको सीखाऊंगा कि कैसे एक एक inquiry जो आपको Gmail पर आ रही है उसको आप automatic तरीके से track कर सकते हैं उसमें क्या action हो रहा है नही हो रहा एक एक चीज आपको पता लग सकती है तो जो भी inquiries आपके पास आ रही हैं उनको कैसे track करें फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप video को use कर सकते हैं sales and marketing के लिए तो आप ये video को कैसे use कर सकते हैं so this is also going to be an amazing amazing set of utilities that you can use to increase your sales like anything एक और बहुत बड़ा problem जो लोग मुझसे discuss करते हैं वो है import range तो बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ रही है तकलीफ आ रही है कि import range में बहुत तरह के errors आते हैं जैसे कि loading data तो इस तरह के errors आते हैं जब sheet बड़ी हो जाती हैं slow हो जाती हैं तो हमने इसका एक बहुत ही करना चाहें and the best part is that it is super fast and doesn't slow down your sheet तो आप उसमें multiple sheets से data import कर सकते हैं किसी भी एक sheet में then there's several other beautiful utilities अगर आपकी Google Drive भर गई है तो कैसे आप duplicate files को उड़ा सकते हैं धूंड सकते हैं बड़ी files को कैसे एक पूरी drive की activity report निकलाएगी कि कौंसी files लोगों ने delete कर दी कौंसी files ऐसी हैं जिनमें की owner आप नहीं है कौंसी files ऐसी हैं जिनमें की आप owner है कौंसी ऐसी files हैं जो की modify की गई हैं so based on any criteria we can get a complete report of the entire Google Drive and again another amazing sheet this is an auto write protected sheet तो कोई भी चीज इसमें एक ही बार लिखी जा सकती है अगर आप उसको एक बार लिख देते हैं तो उसको बदला नहीं जा सकता without your explicit permission तो यह दिखेंगे आप कि अगर यहां पर हमने कुछ लिख दिया है अगर कोई और कुछ और लिखने ही कोशिश करेगा तो वापिस से जो पहले लिखा गया है वो वापिस आ जाएगा नहीं पूछा नहीं पूछा तुम जी आपको आप पूछा वेलक्टेड नहीं अगर प्रदा नहीं जाएगा already more than 50 people who are members of the Tech Alumni तो I welcome all of you, तो बहुत amazing content हम लेकर के हमेशा आते हैं इसके अंदर, तो यह आपको details आ रहे हैं इसको, हमारे जो staff है Sonika, Rama, उनसे मिल जाएंगी तो please do register for this and I really look forward to seeing all of you तो आप जरूर आईएगा, thank you so much जरूर आपको